घर में पैसा ही पैसा होगा, बस इतना सा आपको करना है कि जो आदतें आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, उन आदतों को आपको सुधार लेना है, उन आदतों को आपको छोड़ना है, उन आदतों से आदतों से आपको जो है मुक्ति पानी है। और फिर आप देखेंगे कि कैसे आपके घर में, आपके जेब में, आपके पर्स में, आपके बैंक बैलेंस में, आपके घर के लॉकर में हर तरफ पैसा ही पैसा आप रख पाएंगे, पैसा ही पैसा आपको दिखेगा, पैसा ही पैसा आपके जीवन में आएगा। और उसके लिए क्या करना है, किन आदतों को आपको छोड़ना है, किन चीज़ों को आपको सुधार करना है, चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, सबसे पहली जो चीज़ है, जो आदत है, वो ये है कि हमेशा आपको ध्यान रखना है कि सोने से पहले कभी भी पैसे को नहीं गिनना चाहिए। इसीलिए आप जब भी सोने जाएं तो सोने से पहले कभी भी अपने पैसे को गिन कर नहीं सोएं। पैसे को गिनना आप अगर करते हैं ऐसा कि सोने से पहले आप अपने पैसे गिनते हैं, तो ये आदत आपको छोड़ देना है। दूसरा, अपने पर्स में पैसों से अधिक खर्चे की पर्ची और बिल वगैरह के जो पेपर्स हैं वो आपको नहीं रखना है। तीसरा, मार्केट से आते वक्त, बाज़ार से जब भी आप आएँ घर, तो कभी भी खाली हाथ नहीं लौट कर आना है, कुछ ना कुछ आपको लेकर आना है, चाहे एक छोटा सा एक रुपया का चॉकलेट ही क्यों ना हो, लेकिन आपको लेकर आना है। चौथा, खाना खाने के बाद जूठे हाथों को अपने सिर पर, अपने कपड़ों पर या फिर अपने पर्स में कभी नहीं लगाएं। बिना हाथ धोए अपने सिर में, अपने कपड़ों में, अपने पर्स में कभी हाथ ना लगाएं। पांचवा, यदि आपको कोई सिक्का मिलता है कहीं तो उसे तुरंत आप खर्चा नहीं करें। छठवां, भगवान से मिले जो प्रसाद आपको मिलते हैं ना, भगवान की पूजा के बाद जो प्रसाद आपको मिलता है, जो आपको ही दिया जाता है, वो प्रसाद सिर्फ आप ही खाएं, किसी दूसरे को ना दें। और दूसरा, इधर उधर आप ना फेंकें प्रसाद को। सातवां, जितना हो सके गरीब और भूखे प्यासे लोगों की आपको मदद करनी है, चाहे जिस भी तरह से आप कर सकें। बस इन सात आदतों को आपको जो मैंने बताया, उन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और उस हिसाब से आपको चलना है। आप देखेंगे कि आपके घर में, आपके जीवन में बरकत ही बरकत होनी शुरू हो जाएगी, पैसा ही पैसा आपके जीवन में आना शुरू हो जाएगा।